हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा कि इस समय यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम चल रहा है। फ्रेंड्स, आज 24 मार्च 2022 है। आज कक्षा 10 का ये हिंदी का पेपर हुआ है। फ्रेंड्स, इसमें जो हिंदी का पेपर है, इसमें जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्न को यहाँ पे हम व्याख्या सहित हल देखेंगे। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है, उसे पहचान कर लिखिए। फ्रेंड्स, ये आपके सामने चार ऑप्शन था, जिसमें से ये आपका सेकेंड नंबर का जो ऑप्शन है ये सही है कि गुनाहों का देवता जो है डॉक्टर धर्मवीर भारती ने लिखा है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सेकेंड था। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न था कि निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक लेखक का नाम लिखना था। फ्रेंड्स, यहाँ पे चार कृतियाँ हैं, इसमें से किसी एक का नाम लिखना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या किए हैं कि दो कृति जो है इसका नाम लिखे, जैसे सेवा सदन है प्रेमचंद्र ने लिखा है और चंद्रगुप्त को जयशंकर प्रसाद ने लिखा है। तो इसमें से किसी एक का नाम लिखना था, ठीक है। आपका अगला प्रश्न है कि कलम का सिपाही में किस साहित्यकार का जीवन परिचय है, ठीक है। यानी कि कलम का जो सिपाही है इसमें प्रेमचंद्र के जीवन परिचय है, ठीक है। इसका राइट आंसर प्रेमचंद्र होगा। आपका अगला प्रश्न है कि किसी एक एकांकी लेखक का नाम लिखिए। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। अगला प्रश्न है कि आवारा मसीहा के रचनाकार कौन है? तो आवारा मसीहा को किसने लिखा है फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विष्णु प्रभाकर। फ्रेंड्स देखिए, छायावादी की दो प्रमुख विशेषता लिखनी थी, तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं। फिर इसके बाद था कि रीति काल के दो प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, आपका पूछा है कि किसी एक प्रगतिवादी कवि का नाम लिखिए। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा नागा अर्जुन और त्रिलोचन, ठीक है। फ्रेंड्स, आपके बाद ये तीसरा नंबर, ये थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन है, इसलिए इसका व्याख्या हम पूरा नहीं दे पाए आप लोगों को। तो इसमें देखिए क्या था सवाल में, निम्नलिखित पद्यांशों गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे दो ऑप्शन था, इसमें से आप देख के इसका ऑप्शन आंसर लिख सकते हैं। चलिए, जिस प्रश्नों को हम हल किए हैं उन प्रश्नों को आपको दिखाते हैं, ठीक है। देखिए, यहाँ से हल करना स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर नौ का क है कि निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक शब्द बनाइए। यहाँ पे ये आपका छह प्रश्न है, इसमें से एक तीन का आंसर देना था, यानी अनु से ये आपका क्या है, उपसर्ग है। अनु से बनेगा अनुकूल, परि से बनेगा परिजन, अभि से बनेगा अभिमुख। यानी कि शब्द के प्रारंभ में जो शब्द जुड़ता है उसे क्या बोलते हैं, प्रत्यय बोलते हैं। तो यहाँ से छवों का देख सकते हैं, अभी से अभिमुख हो गया, अप से अपमान होगा, सु से सुसंगठित, अधि से अध्यक्ष हो जाएगा। इसके बाद आपका ख नंबर का है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रत्ययों का प्रयोग करके एक शब्द बनाना है, यानी कि यहाँ पे जो दिया गया है प्रत्यय है, इसमें से किसी दो का, यानी पांचों में से किसी दो का आपको लिखना था। यानी पन से, ये पन प्रत्यय है, प्रत्यय का मतलब होता है शब्द के अंत में लगा होता है। देखिए लड़कपन बन जाएगा इससे, आई से होगा मिठाई, वट का हो जाएगा सजावट और ता का होगा सुंदरता, यानी इसमें से किसी दो का लिखना था। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो में से समास विग्रह कीजिए तथा समास का नाम भी आपको लिखना था साथ, साथ में। यहाँ पे चार दिया है, इसका समास विग्रह करना और बताना। देखिए पाप और पुण्य का क्या हो जाएगा समास विग्रह, पाप और पुण्य होगा समास विग्रह, ये द्वंद्व समास होता है। ठीक है, नवरत्न का होता है समास विग्रह के नौ रत्नों का समूह, ये हो जाएगा द्विगु समास। तिरंगा को होगा तीन रंगों का समूह, द्विगु समास। ठीक है, द्विगु समास होता है। जलवायु का होगा जल और वायु, ये समास विग्रह क्या होगा कि जल और वायु होगा। कौन सा समास होगा, द्वंद्व समास होगा। तो फ्रेंड्स इसकी व्याख्या ये थी। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं फ्रेंड्स। आपका अगला प्रश्न था कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के तत्सम रूप लिखिए, यानी कि कपूत जो आपका है क्या है, इसका तत्सम रूप क्या होगा फ्रेंड्स, ये आपका सभी तत्सम रूप है। कपूत का होगा कुपुत्र, कुआं का होगा कूप, दूध का होगा दुग्ध, चरण का होगा चरण। इसमें से किसी दो का आंसर लिखना था। ठीक है फ्रेंड्स, सभी का नहीं लिखना लिखना था, लेकिन हम व्याख्या में सभी को बता रहे हैं, इसमें से किन्हीं दो का लिखना था। आपका अगला प्रश्न है कि दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची, यहाँ पे चार दिया है, अग्नि दिया है, आम दिया है, किनारा दिया है, पक्षी, इसमें से किसी दो का आपको दो दो पर्यायवाची, लेकिन यहाँ पे आपको तीन तीन पर्यायवाची बताएं। जैसे अग्नि को होगा आग, अनल, पावक हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह आम का होगा आम्र, सौरभ, रसाल। फिर इसके बाद किनारा का पर्यायवाची यदि लिखे आप हो गए तो इसका होगा सीमा, तट, कगार। पक्षी का होगा चिड़िया, खग, परीक्षा, अरे सॉरी दोस्तों परिंदा। दस का क है। देखिए फ्रेंड्स, इस प्रश्न का आंसर लिखना था कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो में संधि विच्छेद करना था और संधि का क्या करना था, नाम लिखना था। फ्रेंड्स यहाँ पे चार है, इसमें से दो का आंसर लिखना था आपको। देखिए प्रत्येक का हो जाएगा प्रतिधन एक, जो इस क्या होता है कि यण संधि का, यण संधि में क्या होता है कि जो शब्द होता है उसमें आधा त, आधा य, आधा व, आधा र आता है, यानी कि देखिए ऐसे आता है य, आधा य, र, यह पहचान होता है फ्रेंड्स इसका, ल और व, इसका आधा आधा। देखिए यहाँ पे आधा त है तो यण संधि हो गया, प्रतिधन एक हो जाएगा। पित्राज्ञा का होगा पितृधन आज्ञा, यण संधि होगा। यदि धन अपि हो जाएगा इसका यण संधि, और प्रत्युत्तरम का हो जाएगा प्रतिधन उत्तरम, इसका भी यण संधि में ही होगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करना था, संधि विच्छेद करना था और संधि का नाम लिखना था। इसके बाद अगले प्रश्न पे आते हैं फ्रेंड्स। अब यहाँ पे था कि निम्नलिखित शब्दों के षष्ठी विभक्ति का बहुवचन रूप लिखना था।
जैसे यहाँ पे दो शब्द दिया है, इसमें से किसी एक का लिखना था, लेकिन यहाँ पे आपको दोनों शब्दों का बता रहे हैं। जैसे मधु का क्या हो जाएगा, षष्ठी विभक्ति में बहुवचन रूप मधुनाम हो जाएगा। इसी तरह नदी का क्या हो जाएगा, नदीनाम होगा। और फल का क्या होगा, फलानाम। और मति का क्या होगा, मति नाम होगा। फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन था इसलिए इसको नहीं लिखा। आप प्रश्न को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं कि कैसा प्रश्न आया था। आपका घ नंबर का है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। यहाँ पे आपका पांच वाक्य दिया है और हिंदी में वाक्य दिया है, इसका संस्कृत में अनुवाद करना था। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पहला का अनुवाद किए सभी सुखी हो, तो इसका संस्कृत में अनुवाद होगा सर्वे भवन्तु सुखिना, ठीक है। और यहाँ पे आपका अनुवाद किए हैं चौथे नंबर के वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, ठीक है। ये तो कई बार आप लोग पढ़े होंगे कि वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, तो इसका हो जाएगा वृक्षात पत्राणि पतंती, इसका संस्कृत अनुवाद हो जाएगा। चलिए अगले सभी प्रश्न को देख लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें क्या करना था कि एक विषय पर निबंध लिखना था। ये चार था, जैसे स्वच्छ भारत अभियान, विज्ञान वरदान अभिशाप, इसमें से चार पे किसी एक पर आपको निबंध लिखना था और ये था छह नंबर का। आपका अगला प्रश्न था कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर, यानी कि ये आपका खंड काव्य दिया, इन दोनों में से किसी एक का, इन दोनों में से किसी एक का, और इसी तरह ये सामने आपके इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर देना था, ठीक है। ये आप देख सकते हैं प्रश्नों को।